दोस्तों, आज की वीडियो को हम आपको करवाने जा रहे हैं। तो इस वीडियो के थ्रू सबसे पहले आपको पता ही होगा, किसी भी कार्य को करने के दो पक्ष होते हैं, या तो उस काम को करने के लिए लोग लालायित होते हैं या फिर उस काम करने के लिए वो न करने के लिए दबाव बनाते हैं। तो यहाँ पे दो ग्रुप हम मैंने आपको समझाए हैं। एक जो करते हैं वो किसी भी कार्य को करने के उद्देश्य से चलते हैं तो उसको हित समूह कहते हैं, और जो उसी कार्य को करने के लिए जो ना नकार करते हैं यानी उस चीज़ को मना करते हैं, विरोध करते हैं, उसको हम दबाव समूह बोलते हैं कि आप इस काम को ना करें। तो दो समूह हो गए और ये सभी हमारे क्या हैं, दबाव समूहों के प्रकार होते हैं। ठीक है, अब समझ लेते हैं दबाव समूह होते क्या हैं। साधारण शब्दों में दबाव समूह लोगों के उस संगठित समूह को यानी कि लोगों के ग्रुप को कहा जाता है, समूह को कहा जाता है, जो अपने सदस्यों के हितों की सिद्धि के लिए सरकार की निर्णयकारिता को प्रभावित करते हैं। सरकार के निर्णयों से वो अपने जो ग्रुप है, अपने जो समूह है, उसके लोगों की स्वार्थ सिद्धि या फिर उसके हित की सिद्धि के लिए, स्वार्थ सिद्धि हुई तो दबाव समूह का दबाव समूह कहलाता है। और अगर हितों की सिद्धि करने के लिए सरकार के खिलाफ जाता है या उसे उस पर प्रेशर डालता है तो वो हित समूह कहलाता है। समझ गए होगे आप। तो इसमें दबाव समूह के लिए कुछ विद्वान हित समूह का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन बिना राजनीतिक प्रक्रिया को प्रभावित किए कोई भी हित समूह दबाव नहीं कहला सकता। अब ये कोई ना कोई कार्य जो भी करवाएंगे वो उस पर दबाव तो राजनीतिक पार्टियों पे ही डालेंगे, और हित समूह में प्रभावकारिता की शक्ति आ जाने पर वह दबाव समूह का, यानी कि अगर हित समूह की कोई बात मानने लग जाता है तो जैसे कि मान लीजिए कि अब जैसे इसमें मंत्रिमंडल में अगर कोई जैसे 370 आर्टिकल हटवाना था तो ये हित समूह अपने सदस्यों के लिए नहीं था, ये देश के विकास के लिए था, तो इसको हित समूह कहा जाता है। और मान लीजिए कि अयोध्या में मंदिर बनने पर जो रोक लगाई जा रही थी, यानी विदेशियों का जो सॉरी मतलब जो विपक्ष के जो सदस्य थे वो दबाव बना रहे थे, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे दबाव समूह। यानी हित के लिए अगर कार्य किया जाता है जिसमें देश का भी फायदा होता है या किसी पार्टी का फायदा होता है तो वो हित समूह कहलाता है। लेकिन स्वार्थ सिद्धि का जब उसमें जो है उसमें जब लोभ आ जाता है, स्वार्थ सिद्धि के लिए जो वो कार्य करते हैं, तो उसको हम दबाव समूह कहते हैं। तो दो प्रकार के आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पे आपको डालनी है कोटेशन, किसी की भी आप कोटेशन डाल देंगे तो आपके क्वेश्चन को चार चांद लग जाएंगे और आपके नंबर अच्छे आएंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, किसी की भी कोटेशन आप यहाँ पे डाल दीजिए। जैसे मैं यहाँ पे मैकाइवर के अनुसार बता रही हूँ, दबाव समूह ऐसे संगठित यानी इकट्ठा रहने वाले या असंगठित जो एक साथ नहीं रहते हैं व्यक्तियों का संकलन है जो दबाव के दांव पेचों का प्रयोग करता है, यानी प्रेशर बनाता है। फिर यहाँ पे है जो मायरन वीनर के अनुसार हित या दबाव समूह ऐसा ऐच्छिक समूह होता है जो अपनी इच्छा से जुड़ता है।
जो प्रशासकीय ढांचे से बाहर रहकर सरकारी कर्मचारियों के नामांकन, नियुक्ति, सार्वजनिक नीति के निर्माण, उनके प्रशासन, निर्वाचन को प्रभावित करने का प्रयास करता है। अगर हम political science पढ़ रहे हैं तो उसमें सबसे फिट ये जो कोटेशन बैठती है, इसको आप याद कर लेना। ऐसी ही बहुत सारी कोटेशंस हैं, इनमें से अगर आप चाहें तो कोई भी कोटेशन जो आपको इजी लगती है, आप दो कोटेशन, कम से कम दो कोटेशन सोलह नंबर के क्वेश्चन में या आठ नंबर के क्वेश्चन में आती है तो ज़रूर डालिएगा, क्योंकि इससे मार्क्स में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होती है। फिर इस प्रकार कहा जा सकता है कि दोनों समूहों में यानी दबाव समूह हित समूह में अंतर होता है। अपने प्राथमिक स्वरूप में प्रत्येक दबाव समूह एक हित समूह ही होता है। जब उसकी इच्छाएं यानी उसके स्वार्थ जो है फलीफूलित होने लग जाते हैं तो वो क्या बन जाता है, दबाव समूह बन जाता है। यानी सरकार को वो प्रेशर में रखने लग जाता है अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए। तो अन, जैसे कि अब आप देख रहे हो किसान आंदोलन के खिलाफ भी काफ़ी सारे जैसे ऐसे दबाव समूह थे जिन्होंने सरकार पर दबाव बनाया है कि किसान आंदोलन में जितने भी आ, तीन नियम जो बनाए गए थे कि उनको वो लागू कर दे, क्योंकि उससे क्या होगा फ़ायदा कुछ बड़े उद्योग घरानों को होने वाला था, किसानों का नुकसान होने वाला था। उनकी एक जो फसल है उसका एक रेट जो फिक्स था सरकार की तरफ से था, जिसमें भी किसानों का कोई रेट नहीं रखा गया था। तो इस तरह के दबाव सरकार के लिए दबाव समूह बनाते हैं अपने हितों की सिद्धि के लिए। अब यहाँ पे हम कर रहे हैं हित समूह और दबाव समूह में अंतर अगर हम करेंगे तो यद्यपि कुछ विद्वान हित समूह और दबाव समूह में कोई अंतर नहीं मानते, लेकिन दोनों में आधारभूत समानताएं होने के बावजूद भी अंतर होता है। यहाँ से और, और भी आसानी से आप समझ सकते हो। जब कोई समूह अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए राजनीति को प्रभावित करने को जाता है तो उसे हित समूह कहता है, कहा जाता है। लेकिन जब कोई हित समूह अपने अत्यधिक सक्रिय होने पर, यानी अपने आप को ज़्यादा एक्टिव बनाकर किसी को पीछे धकेल कर अपने हितों की स्वार्थ सिद्धि के लिए सरकार पर दबाव बनाता है तो उसे दबाव समूह की संज्ञा दी जाती है। यहाँ पे आप कोटेशंस में लिख सकते हो अगर लिखना चाहते हैं, जैसे कार्टर और हर्ज ने दबाव समूह और हित समूह में अंतर बताया है कि विभिन्न आर्थिक, व्यवसायिक, धार्मिक, नैतिक और अन्य समूह, ये ऐसे धर्म धर्मों के ऊपर जो है, व्यवसाय के ऊपर है या किसी आर्थिक या नैतिक समूह ऐसे बनते हैं, तो वो क्या करते हैं, बहुलवादी समाज के सामने, यानी समाज में बहुत सारे धर्म, बहुत सारी नीतियाँ ऐसे होते हैं, तो उनमें एक अनिवार्य रूप से बड़ी समस्या यही है कि इन विभिन्न हितों और शासन और राजनीति के बीच संबंध कैसे हों। एक स्वतंत्र समाज में हित समूह को उसकी अनुमति, संगठित होने की अनुमति होती है। यानी किसी धर्म में नैतिकता के आधार पर, धर्म के आधार पर, व्यवसाय के आधार पर जब एक समूह बन जाता है तो सरकार पर वो प्रभाव डालने का प्रयास करता है और इस प्रकार कानून, नियम, प्रशासकीय कार्य हैं वो अपने अनुसार करने की कोशिश करता है। तो हित समूह और दबाव समूह में वो बदलकर सरकार पर दबाव डालने वाले हो जाते हैं। अब पॉइंट्स से हम करेंगे अच्छे से दबाव समूह और हित समूह में अंतर।
हित समूह अपनी हित सुरक्षा के लिए अनुनयनी तरीके से काम में लाते हैं, यानी कि सरकार से प्रार्थना करते हैं कि आप इस कार्य को कीजिए जिससे हमारे सदस्यों का और हमारे क्षेत्र का विकास हो। इसके विपरीत दबाव समूह अपने हितों की पूर्ति के लिए सरकार पर दबाव बनाते हैं, तरीके ढूंढते हैं। हित समूह राजनीति में प्रत्यक्ष संबंध नहीं रखते, जबकि दबाव समूह राजनीतिक गतिविधियों से प्रत्यक्ष संबंध रखते हैं। सदैव राजनीतिक प्रक्रिया को प्रभावित, यानी विपक्ष वाले भी बोल सकते हैं इसको, चेष्टा करते रहते हैं। हित समूहों का संबंध सामाजिक संरचना और प्रक्रिया से होता है। उनका लक्ष्य सदैव सामाजिक गतिशीलता, यानी समाज में गतिशीलता बनाए रखने का काम होता है उनका। और इसके विपरीत जो दबाव समूह होते हैं वो राजनीतिक प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं, क्योंकि यही गुण तो उन्हें हित समूह से अलग करते हैं, यानी ये प्रभावित करते हैं और वो गतिशील बनाते हैं। फोर्थ पॉइंट में है, समाज में हित समूह तो अनेक होते हैं, लेकिन दबाव समूह संख्या में कम होते हैं, क्योंकि सभी हित समूह राजनीतिक प्रक्रिया को प्रभावित करने में सक्षम नहीं होते हैं। हित समूहों का संबंध सामाजिक गतिशीलता से है, जबकि दबाव समूहों का संबंध राजनीतिक व्यवस्था को सिर्फ प्रभावित करने से है। हित समूह अपने लक्ष्य में कम सफल होते हैं, क्योंकि उनके पास प्रभावशाली, प्रभावशीलता का गुण नहीं होता है। इसके विपरीत दबाव समूह प्रभावशीलता के गुण के कारण, यानी प्रेशराइज करने के कारण अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम करेंगे दबाव समूहों की विशेषताएं करेंगे। दबाव समूह औपचारिक रूप से संगठित व्यक्ति के समूह होते हैं। औपचारिक रूप से यानी फॉर्मल, फॉर्मेलिटी से लोग इकट्ठे होते हैं किसी एक विशेष कार्य को करने के लिए, जिसके बाद वो अलग हो जाते हैं। दबाव समूह के निर्माण का आधार स्वहित यानी अपना फायदा होता है, इसी की प्राप्ति करना इनका ध्येय यानी लक्ष्य होता है। दबाव समूह सरकार में भाग नहीं लेते, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से सरकार की नीतियों को प्रचारित करते हैं। दबाव समूह जैसे कि प्रचार चलता है तो जितने भी मतलब बड़े आप बोल सकते हो, ये फैक्ट है, सत्य है कि जितने भी मतलब गुंडे होते हैं या दबंग व्यक्ति होते हैं वो दबाव समूह का ही काम करते हैं, सरकार पर प्रेशर बनाते हैं किसी न किसी तरीके से, अप्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष रूप से। तो ये राजनीति में तो भाग नहीं लेते, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से सरकार की नीतियों को ये प्रचारित करते रहते हैं। दबाव समूह सदस्य संख्या, उद्देश्य, चुनाव आदि की दृष्टि से राजनीतिक दल से अलग होते हैं। दबाव समूह का कार्य क्षेत्र राजनीतिक दलों की तुलना में सीमित होता है, क्योंकि राजनीतिक दल तो पार्टियां होती हैं। दबाव समूह सरकार पर अपना राजनीतिक दलों के माध्यम से प्रेशर डालते हैं, प्रभाव डालते हैं। दबाव समूह सभी प्रकार सभी प्रकार की राजनीतिक व्यवस्थाओं में पाए जाते हैं। इसी कारण इनकी प्रकृति जो है सर्वव्यापी होती है, यानी हर एक क्षेत्र में आप राजनीतिक व्यवस्थाओं में इनको देख सकते हो। दबाव समूह की सदस्यता ऐच्छिक होती है, जिसका मन करे वो आओ जुड़ो इनसे, और जिसका मन नहीं करता है वो इनसे अलग भी हो सकता है। एक व्यक्ति एक समय में अनेक दबाव समूहों का सदस्य बन सकता है।
दबाव समूह का कार्यकाल अनिश्चित होता है, क्योंकि ये किसी सरकारी संस्था के जो है सदस्य नहीं होते हैं। दबाव समूह गैर राजनीतिक संगठन होते हैं। आप इससे बात से भी समझ को समझ सकते हो। दबाव समूह मैंने आपको बताया कि दो तरीके के होते हैं, हित समूह और दबाव समूह होते हैं। इनको अब किसी विद्वान के अकॉर्डिंग अगर आपको वर्गीकरण करना है तो ये क्वेश्चन और आगे बढ़ सकता है, लेकिन फिलहाल हम इस क्वेश्चन को यहीं तक करेंगे। आगे देखते हैं इसमें क्या है। सो दोस्तों, अब दबाव समूह के कार्य, अगर भूमिका के बारे में हम बात करें कि इनके कार्य होते क्या हैं, तो यहाँ पे ये इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसमें से आपको जो अच्छा लगे आप सिलेक्ट करके अपने आंसर में लिख सकते हो। अब यहाँ पहला काम इनका क्या होता है, लोकतंत्रीय प्रक्रिया की अभिव्यक्ति करना, यानी कि जो भी दबाव समूहों के पोषण के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ प्रदान करती हैं वो सारी कौन करते हैं, प्रजातंत्रीय शासन प्रणालियाँ ही करती हैं। देशों में दबाव समूह अपने लक्ष्यों के प्राप्त करने के लिए जनमत का अधिक सहारा लेते हैं, यानी लोगों का सहारा लेते हैं, सरकार से अपनी बात मनवाते हैं या कई बार सरकार का प्रेशर भी जनता पर बनाते हैं। ये कैसे बनाते हैं, विचार गोष्ठियों के द्वारा, पत्र पत्रिकाओं द्वारा या सभाओं द्वारा इसका सहारा लेकर जनमत को प्रभावित करते हैं और जनमत को साथ लेकर अभिव्यक्ति के द्वारा ये अपनी बातों को पूरा करवाते हैं। सरकार की निरंकुशता पर रोक लगाते हैं। अगर लगता है कि सरकार निरंकुश हो गई है और अपने हिसाब से अपने जो स्वार्थ के लिए कार्य कर रही है, तो ये जनता के साथ मिलकर उनकी निरंकुशता पर भी रोक लगा सकते हैं। नीति निर्माण में सहायक होते हैं। लोकतंत्रीय देशों में दबाव समूह शासन तंत्र के इर्द गिर्द चक्कर काटते रहते हैं, कार्यपालिका हो या विधायिका। शासन तंत्र के अंग के रूप में इसकी सदा यह इच्छा होती है जानने की कि लोगों की आवश्यकताएं क्या ही हैं। नीति निर्माण में ये लोगों की इच्छाएं जो हैं मंत्रिमंडल में रखते हैं, संसद में रखते हैं और वो पूरी करवाते हैं। उसके क्रियान्वयन में या उसके कानून निर्माण में ये सहायता करते हैं। इस प्रकार गैर सरकारी स्रोत के रूप में भी दबाव समूहों से नीति संबंध आवश्यक सूचनाएं जो भी प्राप्त की जा सकती हैं। शासन तंत्र को प्रभावित करते हैं। शासन तंत्र को किस तरह से प्रभावित करते हैं, ये राजनीतिक दलों के साथ साठ-गांठ करते हैं, अपने हितों के लिए सरकार पर दबाव बनाते हैं, विधायिका के या कार्यपालिका के इर्द गिर्द चक्कर लगाते रहते हैं, विधायकों के या राजनीतिक दलों के माध्यम से नीति निर्णय जो नीति जितने भी नीति निर्णय होते हैं उनको प्रभावित करने की चेष्टा करते रहते हैं। इनका मुख्य लक्ष्य ही वही होता है, अपने हितों का जो है प्रभाव डालना। समाज के विभिन्न वर्गों के हितों में सामंजस्य बैठाते हैं। जितने भी मतलब समाज में किसान हैं, श्रमिक है, व्यापारी, मजदूर, जातीय समुदाय, धार्मिक समुदाय, विद्यार्थी, स्त्री हैं, उन सब के बीच में सामंजस्य बिठाते हैं अपने निजी लेकिन वहाँ पर भी ये क्या करते हैं, अपने निजी स्वार्थों को केंद्र बिंदु रखते हैं। अभी समाज में संतुलन किस तरह बनाए रखते हैं, प्रशासन और समाज में दोनों में संतुलन ये बनाए रखते हैं और ये इस चीज़ में जो ये सक्षम भी होते हैं। एक दूसरे पर ये क्या करते हैं, नियंत्रक का कार्य भी करते हैं। जनता और सरकार में कड़ी का काम करते हैं।
यानी दबाव समूह जनता और सरकार को जोड़ने वाली कड़ी है। जनता की मांगों को समूहीकरण के रूप में दबाव करके सरकार तक पहुंचाती है, नीति निर्माण करने में सहायता करती है, सूचनाओं पर अधिक ध्यान देती है। जनता सरकार को जोड़ने के साथ साथ ये जो है जितने भी नीति निर्माण है या जितने भी फैसले हैं वो सारे के सारे करवाती है। तो इसमें आप लिख सकते हो ये जो जितने भी दबाव समूह हैं, अमेरिका, भारत, ब्रिटेन, स्विट्जरलैंड, सभी में ये होते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका की सरकार एक ऐसा शिशु है, ये वुड्रो विल्सन ने लिखा है कि जो विशेष हितों की देखरेख में पला है। इस प्रकार प्रत्येक राजनीतिक व्यवस्था को गतिशील बनाने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। दबाव समूह जो होते हैं प्रत्येक राजनीतिक व्यवस्था को गतिशील बनाते हैं, सरकार को निरंकुश होने से बचाते हैं, सरकार जनता में कड़ी का काम करते हैं, प्रत्येक राजनीतिक समाज की इकाई को जुड़ने में सहायता करते हैं, लेकिन फिर भी लोग इसकी जो है आलोचना करते हैं। आलोचना करने के लिए ये दबाव समूह विशिष्ट हित को लेकर सरकार के पास जाते हैं। उनका सामान्य हित से यानी लोगों के हित से कोई उनका लेना देना नहीं होता। ये आलोचना में लिखिएगा। कई बार दबाव समूह अहिंसक साधनों का प्रयोग करके राष्ट्रीय संपत्ति को हानि पहुंचाते हैं। जैसे बड़े बड़े आंदोलनों में क्या करते हैं, अंदर लोगों के अंदर घुसकर ये समाज की या जो जितनी भी सरकारी बिल्डिंग्स हैं या फिर सरकारी संरचनाएं हैं उनको नुकसान पहुंचाते हैं, भ्रष्टाचार को जन्म देते हैं, विधायकों को अनैतिक साधनों से प्रभावित करते हैं, न्यायपालिका जैसे पवित्र संगठन को भी ये नहीं लोग ये लोग नहीं छोड़ते, श्याम दाम दंड भेद ऐसी जैसी नीति अपनाते हैं। इनकी बढ़ती भूमिका ने राजनीतिक दलों तक की भूमिका को महत्व को प्रभावित कर दिया है। तो इसलिए समय की मांग है कि दबाव समूहों की निरंकुशता को रोक लगाया जाए और समाज और सरकार दोनों के बीच गंभीर ये खतरे उत्पन्न कर देंगे। ये इसके निष्कर्ष में आप लिख सकते हो।